हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। तो आज फिर हम आपके लिए एक बहुत गजब का वीडियो लेके आए हैं और ये वीडियो जो Assistant Professor की वैकेंसी से रिलेटेड है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Assistant Professor, Associate Professor और प्रोफेसर, इन तीनों की वैकेंसियाँ निकली हुई हैं, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दूसरी बात, ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट कॉलेज है। और तीसरी बात, यहाँ पर जो पोस्ट है वो बिल्कुल परमानेंट पोस्ट है। जैसे गवर्नमेंट पोस्ट लगती हैं, जिस तरीके से गवर्नमेंट जॉब में जब आप गवर्नमेंट Assistant Professor या प्रोफेसर या Associate Professor बन जाते हो और फिर आपका जो पे स्केल बढ़ता है, जिस तरीके से आपको एच आर ए मिलता है, बिल्कुल सारी सारी ऑल फैसिलिटीज़ है। हंड्रेड परसेंट ये गवर्नमेंट जॉब है, परमानेंट पोस्ट है, ठीक है। अब मैं इसके बारे में आपको सारी की सारी जानकारी देने वाला हूँ, बिल्कुल फुल डिटेल से आपको समझाने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे कि सभी दोस्तों को पता चले। पहली बात। दूसरी बात, हमारा चैनल को भी अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इस यूनिवर्सिटी के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बताऊँ, ठीक है, फर्स्ट कंडीशन यहाँ से लेके चलता हूँ मैं। देखो यहाँ पर मैं सबसे पहले मैं लास्ट डेट बता दूँ। लास्ट डेट है जो एक नौ दो हज़ार इक्कीस, इसकी लास्ट डेट है एक नौ दो हज़ार इक्कीस जो यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। इसके अलावा सबसे स्पेशल बात, जो पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट है, जिसमें कोई डिसेबिलिटी है, वो सारे कैंडिडेट भी यहाँ पर form apply कर सकते हैं, वो भी यहाँ पर एलिजिबल हैं। ये स्पेशल मैं बता रहा हूँ, जो पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट हैं वो सारे के सारे यहाँ पर एलिजिबल हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो पे स्केल है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। प्रोफेसर या डायरेक्टर का पे स्केल है जो ए एल चौदह है और रेंज है जो एक लाख चौवालीस हज़ार से दो लाख अट्ठारह हज़ार है। प्रिंसिपल का जो पे स्केल है वो एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ से दो लाख अट्ठारह हज़ार है। Associate Professor का पे स्केल एक लाख इकतीस हज़ार से दो लाख सत्रह हज़ार है। Assistant Professor का पे स्केल सत्तावन हज़ार सात सौ से एक लाख बयासी हज़ार है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं फैकल्टीज़ या वैकेंसियों की कि कौन से डिपार्टमेंट से वैकेंसी निकली है और कितनी वैकेंसी है। तो आपको बिना स्किप किए थोड़ा ध्यान से देखना है इस वीडियो को, क्योंकि यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन वो अट्ठारह पेज का है और इस यूनिवर्सिटी की बहुत सारी ब्रांचेज हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट है, एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ये, तो इसलिए ये सारे के सारे डिपार्टमेंट से वैकेंसी निकाली है, तो एक भी डिपार्टमेंट मिस नहीं हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल आराम से देखो, जहां पर आपका सब्जेक्ट आता है वहां पर वीडियो को आप रोक के और फिर आसानी से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये आपको टोटल ग्यारह डिपार्टमेंट दिख रहे हैं, जिसमें उर्दू एकेडमी है, इंग्लिश है, डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री है, हिस्ट्री है, इस्लामिक है, पॉलिटिकल साइंस है, इस तरीके से टोटल अट्ठारह है। फिर इन सभी के जो ग्यारह डिपार्टमेंट थे उनका यह एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि इसमें एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, तो इसमें यहाँ पर पीएचडी कंपलसरी है इसमें, ठीक है। उसके बाद ये था प्रोफेसर के लिए, ध्यान रखना ये प्रोफेसर के लिए था, प्रोफेसर और डायरेक्टर के लिए।
तो प्रोफेसर के लिए यहाँ पर पीएचडी कंपलसरी किया गया है। इसके लिए अलावा आप जो भी इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो पढ़ सकते हो। उसके बाद हम यदि Associate professor की बात करें तो Associate professor का 12 से 20 तक जो ये वैकेंसी है, जो सब्जेक्ट है वो Associate professor के लिए है। और बाद में 21, 22, 23 ये भी Associate professor से संबंधित है और ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि Associate professor के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ध्यान रखिए यहाँ पर पीएचडी यहाँ पर भी कंपलसरी है, क्योंकि Associate professor professor के लिए तो ऑलमोस्ट हर जगह पीएचडी कंपलसरी रहता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर आते हैं हम Assistant professor पर, 24 से लेकर 37 तक जो ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, ये Assistant professor के लिए हैं। और इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पर दिया हुआ है बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में। ध्यान रहे यहाँ पर पीएचडी कंपलसरी नहीं किया गया है, ठीक है, पीएचडी कंपलसरी नहीं है यहाँ पर। मास्टर डिग्री 55% से होना चाहिए, ये पहली बात है। उसके बाद ये उससे रिलेटेड कुछ अदर इंफॉर्मेशन दी हुई है जिनको आप आराम से पढ़ सकते हो। Assistant professor के दो ये हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट से इसका ये जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो इनका दिया हुआ है यहाँ पर। और इसके अलावा हम बिल्कुल आराम से पढ़ते जाएँगे, देखते जाओ बिल्कुल। 40, 41, 42 ये Assistant professor से संबंधित है, ये इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और उसके बाद हम बात करें तैंतालीस, चौवालीस ये भी Assistant professor की हैं जिनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है। और उसके बाद हम बात करें 45, 46, 47 ये भी Assistant professor के लिए। और उसके बाद मैं बात करूँ आपके साथ अड़तालीस, उनचास, पचास ये भी Assistant professor के लिए। और ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो भी आप आसानी से देख सकते हैं। और उसके बाद हम बात करें इक्यावन, बावन से लेकर उनसठ तक ये सारा का सारा फिर से किस से संबंधित है, Assistant professor से संबंधित है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर है। फिर 60 से 68 तक फिर Associate professor का है और Associate professor का ये सारे के सारे सीट दे, देख सकते हो आप, और उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। ये सारा का सारा Associate professor का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। फिर 69 से 77 तक Assistant professor का है, ये सब्जेक्ट है, डिपार्टमेंट है और उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा आगे चलते हैं और फिर हम चलते हैं 78, 79, 80, 81, ठीक है। ये सब्जेक्ट्स हैं Assistant professor के लिए और प्रिंसिपल के लिए, ध्यान रखना प्रिंसिपल भी इंक्लूड है यहाँ पर। और उसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो यहाँ पर दिया हुआ है, जो बिल्कुल आपको रो, वीडियो रोक के पढ़ सकते हो आप, ठीक है। ये 82 नंबर की पोस्ट है मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है। ये फिर 83 से 87 तक है और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है। ये 88 से लेकर 97 तक है, 98 तक है और 99 तक, 100 तक है, जिसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है।
फिर ये 101 से लेकर 109 तक है, जिसका ये, जिसमें ये सब्जेक्ट इंक्लूड है, प्रोफेसर का ये, ठीक है, प्रोफेसर का है। और इसके जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। उसके बाद 110 से लेकर 117 तक है सारी सारी, जो देख सकते हो आपका कौन सा डिपार्टमेंट है और उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारा सारा यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप देख सकते हो। फिर 118 से लेकर बिल्कुल आगे का प्रोसेस है सारा सारा। देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा थोड़ा स्पीड कर लेते हैं, बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। आप जहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट आता है वहाँ पर आप वीडियो को रोक कर फिर आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक हम आ चुके हैं, ठीक है। अब आपको फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट मैंने बता दी है ऑलरेडी आपको पहले। अब मैं बताता हूँ कि आप फॉर्म कैसे अप्लाई करोगे। तो देखो फॉर्म है जो आपका ऑनलाइन मोड में अप्लाई होगा, ठीक है, और ये है आपकी वेबसाइट, ठीक है। इस वेबसाइट के ऊपर जाकर आप form apply कर सकते हैं। जैसे आप इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करोगे, और इसके अलावा मैं फ़ी भी बता देता हूँ, यहाँ पर फ़ी है जो पाँच सौ रुपये है, ठीक है। यहाँ पर फ़ी आपकी पाँच सौ रुपये रहेगी जो कि नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर बताता हूँ कि आप इसका फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे। तो ये है इसकी वेबसाइट, official website. आप गूगल के ऊपर सर्च करो A M U dot A C dot in. उसके बाद आपके पास ये पेज ओपन होगा। उसके बाद हमें क्लिक करना है किसके ऊपर, job at A M U पर। जैसे आप job at A M U के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद आपके पास एक नया पेज खुलेगा और उसको स्क्रॉल करते हुए बिल्कुल नीचे तक चलना है हमें, ठीक है। और यहाँ पर लिखा हुआ है लोकल एडवर्टाइजमेंट, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। जनरल वैकेंसीज के ऊपर क्लिक करना है हमें। देखो अदर लिंक में ये जनरल वैकेंसीज लिखा हुआ है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारे पास एक नया पेज खुलेगा, इसमें हम वैकेंसीज के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे वैकेंसीज के ऊपर क्लिक करोगे आपके पास ये एक पेज खुलेगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देखो पीडब्ल्यूडी फॉर्म एडवर्टाइजमेंट और एडवर्टाइजमेंट ये लिखा हुआ है। तो इसमें आप एडवर्टाइजमेंट पढ़ना चाहो तो यहाँ से एडवर्टाइजमेंट पढ़ सकते हो, form apply करना चाहो तो आप form apply कर सकते हो, ठीक है। हम एडवर्टाइजमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे हम इस एडवर्टाइजमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे हमारे पास ये ऑलरेडी डाउनलोड था, लेकिन ये हमारे पास पेज खुल गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसके ऑफिशियल वेब पेज के ऊपर पहुंच सकते हैं और जो वेबसाइट है उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाकी आपका कोई भी डाउट रहता है, कोई भी कंफ्यूज होता है तो आप मेरे को मैसेज करके कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। लेकिन अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना वीडियो को, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए और मेरे सभी साथियों को बहुत बहुत सारा best of luck. गजब तरीके से form apply करें, फॉर्म में कोई मिस्टेक नहीं करना है और उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट हो और फिर जैसे ही आपका सिलेक्शन हो तुरंत इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कमेंट करके बताना है कि आपका सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो बहुत बहुत सारा best of luck aap sabhi को, ठीक है। Thanks देखने के लिए, बाय।